हलो एव्रिवन आप सभी का सागर्ज दोस्तों फिर से आप लोगे धामाखेदार वीडियो लेकर आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा चैप्टर नमबर टू में एक्सेस 2.2 में कोशन नमबर टू में रोमा लिटर 1,2,3,4,5,6 तो पूरे वीडियो दोस्तों इंटल जरूर देखेगा दोस्तों सीखने के लिए और दो सकेना चाहूंगा वीडियो पसंद राया तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा कमेंट कर देना और जितना हो सब्सक्राइब इस वीडियो को अपने दोस्तों शेक करिएगा इसे हरे एक लोग कुछ नए ने चीज़ सीख सके तो चलिए दोस्तों सुल करते हैं आज का है वीडियो चलिए दोस्तों आपके लेकिया है हमें question number 2 में romanator 1 लेकिया हैं दोस्तों और इस question को solve करने के लिए आपके लिए मैं ऐसा trick लेकिया है हूँ जिसके बाद दोस्तों आप ऐसे sum को easily solve कर पाओगे देखिए दोस्तों यहाँ पर पूछा क्या गया है कि find a quadratic polynomial each with the given number as the sum and product of 0 respectively. मतलब respectively मतलब क्या होता दोस्तो यहाँ पर जो sum दिया है तो यह sum पहले वाला जो होगा वो sum होगा और दूसरे वाला जो दिया हुआ है वो क्या होगा दोस्तो product होगा ठीके मैं इस तरह से लिख लेता हूँ अब ध्यान दीजिएगा formula बताने जा रहा हूँ formula यह है कि अगर quadratic polynomial में convert करना है तो हमें यहाँ पर लिखना होगा x square यहाँ पर minus यहाँ पर s और यहाँ पर x प्लस p equal to 0 अब आपके दिमाग में आएगा यह formula को कैसे याद रखेंगे exam में यह भी trick सिखा देजिए आई आए आपको बताता हूँ देखे दोस्तों यहाँ पर यहाँ वह s दिया है s मतलग क्या होता है सामने और p मतलग क्या होता है पीछे मतलग सामने मतलग आगे आएगा और P मतलब क्या होगा, पीछे मतलब पीछे आएगा, इतना clear हो गया, अब मैं आपको सिकात हो, sign कैसे रखना है, यहाँ पर P for plus होता है, इसे सामने देखिए, P का sign plus है, और S for क्या होता है, सब्स्ट्रेक्शन होता है, मतलब S का sign देखिए, यहाँ पर minus है, clear हो गया, formula बहुत simple है, अब दोस्तो S मतलब क्या होता है, वह भी बता देखिए, आपको मैं, S मतलब होता है, sum मतलब alpha plus beta, right, और यहाँ पर P मतलब होता है, alpha into beta, मतलब product, right, तो यहाँ पर आपको sum दिया हुआ है, sum क्या दिया हुआ है, 1 upon 4 दिया है, तो यहाँ पर 1 upon 4 लिखूंगा, और यहाँ पर x लिखूंगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर plus product क्या दिया है minus 1 दिया है तो bracket में minus 1 लिखूंगा equal to 0 उसके बाद क्या करना है यहाँ पर x square minus 1 upon 4 यहाँ पर x plus minus minus होगा तो यहाँ पर minus 1 कर दीजिए equal to 0 अब क्या करना है दोस्तों यहाँ पर आपको LCM लेना है तो यहाँ पर इस तरह से box बना दीजिए ठीक है तो 1 के table में 4 कब आएगा 1 4 जा तो box में अगर 4 है तो यह box में जो 4 है उपर multiply होगा तो 4 multiply होगा x square क्या होगा 4 x square तो यहाँ पर 4 x square आ गया अब 4 के table में 4 कब आता है 4 1 जा 4 तो यहाँ पर आप 1 लिखो गया और यह box में जो आएगा वो ठीक है तो आप क्या करिएगा x लिखिएगा ठीक है तो next step में हम x लिखेंगे अब यहाँ पर 1 के table में 4 कब आएगा 1 4 जा तो box में 4 आ गया तो यह इसको multiply करेगा तो 4 1 जा 4 minus 4 equal to 0 अब दोस्तों यह जो 4 है 0 से multiply होगा तो यहाँ पर answer आएगा 4 x square minus x minus 4 equal to 0 यह हो गया quadratic polynomial तो दोस्तों यह question आपको समझ में आ गया होगा अब दोस्तों second question के तरफ ले जा रहा आपको मैं यह रहा roman letter second तो यहाँ पर दोस्तों देखोगे क्या लिखा है root 2 और यहाँ पर 1 upon 3 जैसे कि यहाँ पर कहा गया है कि sum and product of zeros respectively तो यहाँ पर s क्या होगा s आपका root 2 होगा और p क्या होगा आपका 1 upon 3 होगा ठीके formula कैसे काया था मैंने formula सिकाया था आपको मैंने x square minus sx plus p equal to 0 अब दोस्तों क्या करेंगे value put करेंगे तो यहाँ पर देखोगे x square है और s का value क्या दिया है root 2 तो यहाँ पर root 2 x लिख दिया मैंने यहाँ पर product मतलब यहाँ पर दिया है 1 upon 3 तो इसको multiply करेगा यह इसको multiply नहीं करेगा क्यूंकि इसने छत्रचाया दिया हुआ है जिसने छत्रचाया दिया हो आपको उसको चोट पहुचाओगे नहीं इसलिए multiply नहीं करेंगे यह एक कहानी है समझाने के लिए लेकिन अगर आप LCM लेते हो तो यहाँ पर नीचे 3 आता है तो 3 के टिबल में 1 आता है तो 1 3 जा 3 तो 1 multiply होगा उपर तो क्या होगा 1 ही होगा समझ गए आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर 3x square minus यहाँ पर 3 root 2x plus 1 और नीचे यहाँ पर 3 होगा जैसे आप LCM निकालते हो और यहाँ पर 0 अब यह 3 से multiply होगा तो 3x square minus 3 root 2x plus 1 equal to 0 यह आपका quadratic polynomial बन गया ठीक है उमेर करता हूँ दोस्तों यह question भी आपको समझ में आ गया होगा अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों रो मोलेटर 3 की तरफ बढ़ते हैं यह रहा रो मोलेटर 3 अब देखो दोस्तों यहाँ पर 0, root 5 तो यहाँ पर देखोगे तो यह 0 दिया है तो 0 मतलब s equal to 0 और p equal to root 5 ठीक है इतना लिख दिया है अब क्या करेंगे दोस्तों formula लिखेंगे तो formula लिखोगे आप तो यहाँ पर x square minus sx plus p equal to 0 अब यहाँ पर x square तो आएगा या आएगा s का value क्या दिया है यहाँ पर 0 दिया है तो 0 multiply by x plus यहाँ पर root 5 आगे solve करोगे तो यह 0 multiply x होगा तो गायव हो जाएगा तो last में final answer होगा हमारा plus root 5 equal to 0 यह आपका quadratic polynomial बन गया अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोम अलेटर 4 की तरफ बढ़ते हैं यह रहा रोम अलेटर 4 यहाँ पर दिखोगे तो यहाँ पर sum और product 1 ही दिये हुए है तो यहाँ पर s equal to 1 लिखूँगा और product equal to 1 लिखूँगा फिर क्या करोगा दोस्तों formula apply करूँगा तो यहाँ formula होगा x square minus sx plus p equal to 0 अब ध्यान दीजिए दोस्तों कि यहाँ पर x square लिख दिया s का value क्या है यहाँ यहाँ पर 1 दिया है तो यहाँ पर 1 x plus p का value यहाँ पर 1 दिया हुआ है अब यहाँ पर x square यहाँ पर 1 लिखने को मतलब नहीं है तो यहाँ पर minus x plus 1 equal to 0 यह हो गया quadratic polynomial उमीड करता हूं दोस्तों यह question भी आपको समझ में आ गया है अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोम रोम लिटर 5 में देखोगे यहाँ पर minus 1 upon 4 और 1 upon 4 दिया है तो यहाँ पर देखोगे तो यह s क्या होगा आपका minus 1 upon 4 क्योंकि यहाँ पर sum and product of zeros respectively दिया है पहला वाला sum होगा दूसरों वाला क्या होगा product होगा तो यहाँ पर p equal to क्या होगा 1 upon 4 होगा अब हमें क्या करना है quadratic polynomial निकालना है तो यहाँ पर formula होगा x square minus sx plus p equal to 0 यहाँ पर x square लिखूँगा s का value क्या दिया है यहाँ पर minus 1 upon 4 और यहाँ पर x होगा और p का value क्या दिया है यहाँ पर 1 upon 4 equal to 0 अब दोस्तों ध्यान दीजिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा minus minus plus लिख लेता हो मैं और x multiply 1 क्या हो होगा x upon 4 plus 1 upon 4 equal to 0 नीचे दोस्तों यहाँ पर 1 लिख दूँगा मैं अब मैं क्या करूँगा LCM लोगा तो यहाँ पर LCM क्या आएगा 4 आएगा equal to 0 box बना दिजिए इस तरह से box बना दिया मैंने 1 के table 4 कब आएगा 1 4 जा अब 4 दोस्तों box में आ गया है मतलब यह ऊपर multiply होगा ठीके तो 4 multiply by x square क्या होगा 4 x square होगा 4 1 जा 4 box में 1 आ गया है तो 1 multiply करेगा x के साथ तो यहाँ पर x हो जाएगा अब 4 के table में दोस्तों 4 कब आएगा 4 1 जा 4 फिर 1 multiply करेगा 1 को तो यहाँ पर plus 1 अब यह 4 0 से multiply होगा तो हमारा quadratic polynomial आ गया है यहाँ पर क्या आ गया है 4 x square plus x plus 1 equal to 0 अब दोस्तों आगे परते हैं दोस्तों रोम लेटर 6 की तरफ बढ़ते हैं यह रहा Roman लेटर 6 तो यहाँ पर देखोगे 4,1 दिया हुआ है तो यहाँ पर पहले क्या दिया है 4 दिया है मतलब S आपका sum और product क्या दिया हुआ है यहाँ पर 1 जिया है ठीके अब क्या करेगे क द प्लस यहाँ पर P की वैल्यू देखोगे तो 1 दिया है तो यहाँ पर 1 लिग दिया इकोल टो 0 अब देखोगे दोस्तों यह रहा आपका Quadratic Polynomial तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा फिर भी कोई आप प्लीज कमेंगे कर बताएए वीडियो का अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जितना हो चाहिए इस वीडियो को पर दोस्तों शेक करिएगा इसे हरे एक लों कुछ नए ने चीज़ सीख सके और दोसर खेना चाहूंगा अगर आप इसी तदा सीखना चाहते हो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन प्रेस करके नोटिसर को आल कर लेना इसे हरे एक वीडियो आपको एजीली मिल पाए तो फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए सीखते रहिए सिखाते रहिए ऐसे ही प्यार देते रहिए मिलत अगे वीडियो में तब तक रहिए थैंक यू सो मच बाइडियर स्टूदेंट